दोस्तों नमस्कार। राजनीति संभावनाओं का खेल है। राजनीति के अंदर रोज नई संभावनाएं जन्म लेती हैं। राजनीति के अंदर नई नई संभावनाओं के जन्म लेने की हमेशा गुंजाइश भी बनी रहती है और इसके साथ साथ ही राजनीति के अंदर कब कौन कहां और कैसे चला जाए, कब कितने पुराने रिश्ते नातों को तोड़ करके और नई नातेदारियां बना ली जाएं, इसका कोई अनुमान नहीं लगाया जा सकता। राजनीति में कब कौन कहां था और कब कौन कहां पहुंच जाएगा, इसके बारे में शायद वो खुद भी नहीं बता सकते जो इस प्रकार से अपने आप को बदला करते हैं। अभी पिछले दिनों की बात है कि हरियाणा के अंदर किरण चौधरी, जो कांग्रेस की बड़ी नेता थी, कांग्रेस के अंदर उनका पूरा दबदबा था, कांग्रेस के अंदर कई बार वो विधायक रहीं, दिल्ली से लेकर हरियाणा तक राजनीति की, चौधरी बंसीलाल की पुत्रवधू थी। और लेकिन एकाएक देखते ही देखते मात्र 48 घंटे के अंदर उन्होंने कांग्रेस छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में जाने की रणनीति तैयार कर ली। हालांकि पहले कई बार चलता था कि ऐसा हो सकता है और वो ठोक बजाकर कहती थी कि हो ही नहीं सकता। खैर, मैं आपसे इसलिए कह रहा हूं कि राजनीति के अंदर हमेशा संभावनाएं जन्म लेती रहती हैं और हमेशा संभावनाएं बनी रहती हैं, क्योंकि अब चुनाव का दौर फिर नजदीक आ रहा है। हरियाणा के विधानसभा चुनाव की रणभेरी कभी भी बज सकती है। इस चुनाव के अंदर, यानी कि विधानसभा चुनाव के अंदर अपने लिए सही स्थान बनाने के लिए, अपने लिए सही स्थान तलाश करने के लिए राजनेता इस समय गुपचुप तरीके से अपनी नजरें घुमा रहे हैं। वो राजनेता जो कहीं स्थापित हैं वो भी, और जो स्थापित नहीं है वो भी। वो राजनेता जिनको चुनाव लड़ने के लिए कौन सा पोर्टफोलियो ठीक रहेगा, कौन सा राजनीतिक दल उनको रास आएगा, इसको लेकर उनके अंदर मनन और मंथन का दौर जारी है। और जो मैं आपसे बता रहा हूं कि संभावनाएं हमेशा बनी रहती हैं, तो इन्हीं संभावनाओं के बीच आजकल palwal जिले के अंदर एक संभावना चल रही है। palwal जिले के अंदर राजनीतिक चर्चाओं का बाजार बहुत तेजी से गर्म है और राजनीतिक चर्चा ये है कि क्या कांग्रेस के कद्दावर नेता, palwal से 5 बार विधायक रहे नेता karan singh dalal भी क्या दल बदल सकते हैं। चर्चाएं इसलिए बहुत ज्यादा हैं कि लोकसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव में टिकट ना मिलना और टिकट ना मिलने के बाद karan singh dalal का कोप भवन में रहना, karan singh dalal का नाराज रहना, उसके बाद अपनी पार्टी के नेताओं पर नुक्ताचीनी करना, उसके बाद में उनका अपनी पार्टी के कार्यक्रमों से दूरी बनाना, ये तमाम प्रकार की बातें हैं। और जब ये चर्चाएं चल रही हैं तो इन चर्चाओं पर विराम लगाने के लिए ना तो खुद karan singh dalal आगे आए, उन्होंने कभी ऐसा नहीं कहा कि ये हो नहीं सकता किसी Social मीडिया मंच पर या किसी मीडिया प्लेटफॉर्म पर। और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के अंदर, खासकर जो palwal जिले के और palwal विधानसभा के स्थानीय नेता हैं, उनके अंदर भी बड़ी चर्चाएं हैं कि आखिर क्या हो रहा है। आपको मैं बताऊं तो भारतीय जनता पार्टी के आधा दर्जन से अधिक नेताओं ने मुझसे टेलीफोनिक पूछा कि क्या Karan Singh Dalal दल बदल सकते हैं। हालांकि मेरा भी उन पर काउंटर सवाल यह था कि आखिर आपकी पार्टी क्या कर रही है। और मैं आपसे इसी मुद्दे पर चर्चा में हूं कि आखिर अगर Karan Singh Dalal कहीं ऐसा चल रहा है, कहीं ऐसा हो रहा है, कहीं कोई ऐसी खिचड़ी पक रही है कि Karan Singh Dalal कांग्रेस छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में जा सकते हैं, तो फिर भारतीय जनता पार्टी के उन दावेदारों का क्या होगा जो चुनाव को नजदीक मानकर अपनी तैयारियों को धार दे रहे हैं। मैं आपको बताऊं तो palwal विधानसभा क्षेत्र के अंदर इस समय भारतीय जनता पार्टी के अंदर आधा दर्जन से अधिक दावेदार हैं और उन दावेदारों की चर्चा आपसे करूं उससे पहले आपको एक बात और बता दूं, जो मैंने आपसे कहा कि ना तो Karan Singh Dalal उसका विरोध कर रहे हैं, कहीं सीधे ये कह रहे हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के नेताओं में चिंता है, तो आप इसको कुछ यूं समझें कि पिछले दिनों भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की एक बैठक थी भाजपा के जिला कार्यालय पर, ब्रज कमल जो भाजपा का कार्यालय है सेक्टर दो में, और उस बैठक के अंदर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने, खासकर कंवर हरिंदर पाल सिंह ने वहां ये कहा कि ये चर्चाएं हैं, Karan Singh Dalal आ रहे हैं तो भाई इनको रोको। ये उनके अंदर चिंता थी। मैंने इसलिए आपसे कहा कि भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं में जो palwal विधानसभा की तैयारी कर रहे हैं, ये चिंता है कि अगर Karan Singh Dalal आते हैं तो क्या होगा। आगे बढ़ने से पहले आपको बताऊं तो palwal विधानसभा क्षेत्र के अंदर कोई समय ऐसा था कि भारतीय जनता पार्टी का कोई बड़ा वजूद नहीं था, बड़ी से नहीं थी। 1977 का अगर चुनाव छोड़ें तो palwal विधानसभा क्षेत्र में, यानी कि 1977 में जब जनता पार्टी के टिकट पर बाबू मूलचंद मंगला चुनाव जीत गए थे, जनसंघ के नेता थे, वो चुनाव जीत गए थे, palwal से विधायक बन गए थे। लेकिन उससे पहले और फिर 2014 के चुनाव तक भारतीय जनता पार्टी के अंदर palwal विधानसभा क्षेत्र में कभी ऐसी स्थिति नहीं बनी कि bjp कहीं मुकाबले में भी रही हो। मुकाबला तो छोड़ो, भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट्स की वोट सीट वोट जो है वो इतनी कम होती थी कि उनको खुद सोचना पड़ जाता था। और इसको भी छोड़ो तो भारतीय जनता पार्टी के जो वजूददार नेता थे वो चुनाव के दौरान बचते थे कि कहीं टिकट हमारे गले ना पड़ जाए, ये कंडीशन हुआ करती थी। लेकिन 2014 के बाद समय बदला। 2014 में जब मोदी प्रधानमंत्री बने, मोदी सरकार बनी और हरियाणा के अंदर मोदी और अमित शाह के नेतृत्व में जब एक बदलने का खेल चला तो बहुत बड़ी संख्या में नेताओं का एक तरह से आप कहें तो पलायन हुआ अपनी पार्टियों से और सभी जा पहुंचे भारतीय जनता पार्टी में। और 2014 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी इतनी मजबूत हो गई कि palwal के टिकट के लिए भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट्स में दौड़ रही।
दीपक मंगला चुनाव में टिकट लेने में कामयाब हुए और दीपक मंगला ने उस चुनाव के अंदर यानी कि 2014 के चुनाव में Karan Singh dalal और दीपक मंगला का इतना तगड़ा मुकाबला हुआ कि दीपक मंगला लगभग 6000 वोट से चुनाव हारे और Karan Singh dalal चुनाव जीत गए 2014 में। और 2014 के चुनाव के अंदर palwal में मजबूत एहसास हुआ भारतीय जनता पार्टी का, मजबूत एहसास हुआ। हरियाणा में सरकार बनी bjp की, दीपक मंगला राजनीतिक सचिव बने। उसके बाद में सुभाष कत्याल भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए, पूर्व मंत्री हरियाणा के थे जो। सुभाष कत्याल भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए, उनको हैफेड का चेयरमैन बनाया गया। भारतीय जनता पार्टी के अंदर नेताओं की कतार बनती गई और 2019 के चुनाव में भी बड़ी भिड़ंत रही कैंडिडेट्स के भीतर कि किसको टिकट मिले, और 2019 में टिकट जो मिली वो दीपक मंगला को मिली और दीपक मंगला ने Karan Singh dalal को 30,000 वोटों के बड़े अंतर से चुनाव में पराजित कर दिया 2019 के चुनाव में। आज 2024 नजदीक है और भारतीय जनता पार्टी का, हालांकि आज प्रदेश के अंदर bjp और कांग्रेस का कड़ा संघर्ष होने जा रहा है चुनाव के अंदर, ये संकेत तो राजनीतिक क्षेत्र में की चर्चाएं करने वाले सभी लोग आपको दे सकते हैं और जो राजनीति में रुचि रखते हैं वो जानते हैं कि हरियाणा की स्थिति इस समय इतनी नज़दीक की बनी हुई है कांग्रेस और भाजपा की कि इनमें भीषण भिड़ंत होगी। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के अंदर मैंने आपको पहले बताया कि टिकट चाहने वालों की संख्या आधा दर्जन से भी ज्यादा है और इस बीच ये चर्चा चल पड़ी है कि Karan Singh dalal भारतीय जनता पार्टी में आ सकते हैं। राजनीतिक गलियारों में चर्चा है कि Karan Singh dalal के लिए सिस्टम बनाया जा रहा है, सब कुछ तय हो रहा है और इसके अंदर bjp के कुछ बड़े नेता भी इसके अंदर भूमिका निभा रहे हैं, ऐसी चर्चाएं हैं। और इन चर्चाओं को एक बल तब भी मिला था जब किरण चौधरी शामिल हो रही थी कांग्रेस पार्टी छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में, तब भी चर्चा चली थी कि क्या किरण के साथ करण भी जा रहे हैं। हालांकि हमने उस समय एक वीडियो बनाई थी, आप इस वीडियो को देख सकते हैं, मैंने वीडियो बनाया था कि दलाल के लिए ठौर नहीं और कांग्रेस के लिए और नहीं। लेकिन अब एक बार फिर ये चर्चा बहुत जोरों पर है और मैंने जो आपसे कहा आप इसे संभावना ही मान करके चलें कि ऐसा हो सकता है, और मैंने कहा कि संभावनाएं हमेशा बनी रहती हैं। और अब मैं मूल चर्चा पर आ रहा हूं कि अगर Karan Singh dalal भारतीय जनता पार्टी में आ रहे हैं, अगर वो कांग्रेस छोड़ रहे हैं और वो palwal से दावेदार हो रहे हैं, तो फिर palwal के अंदर जो भारतीय जनता पार्टी के दावेदार हैं उनका क्या होगा। सबसे पहले तो बात करेंगे दीपक मंगला की। दीपक मंगला 2014 और 2019 दो चुनाव लड़ चुके, 2014 का हार गए, 2019 का चुनाव जीत गए। आज भी वो टिकट की दौड़ में है और अपने आप को बहुत मजबूत कैंडिडेट मानते हैं। हालांकि एंटी इनकम्बेंसी की बातें हर जगह चलती रहती हैं, लेकिन दीपक मंगला के जो निकट के लोग हैं वो कहते हैं कि दीपक मंगला सबसे मजबूत कैंडिडेट हैं।
सबसे मजबूत कैंडिडेट मानते हैं। लेकिन अगर Karan singh dalal आ गए तो फिर दीपक मंगला की टिकट का क्या होगा? अगला सवाल, अगला कैंडिडेट, अगले कैंडिडेट के तौर पर आप लें तो फिर सुभाष कत्याल जो पूर्व मंत्री हैं और या उनके बेटे राजीव कत्याल, ये दोनों भी, हालांकि सुभाष कत्याल की जो भारतीय जनता पार्टी के लिहाज से जो कहा जाता है कि रिटायरमेंट की एज होती है तो वो हो चुकी है, लेकिन सिनेरियो बदल रहा है। इस बदलते परिदृश्य में कुछ भी हो सकता है। तो अगर सुभाष कत्याल नहीं तो फिर राजीव कत्याल, दोनों पिता पुत्र तैयारी भी कर रहे हैं। अगर Karan Singh dalal आ जाते हैं, मैं आपको बता दूं कि Karan singh dalal और सुभाष कत्याल की पुरानी राजनीतिक प्रतिस्पर्धा रही है। चुनाव कोई कब कितना जीता कितना हारा ये बात नहीं, लेकिन प्रतिस्पर्धा पूरी रही है। चुनाव दोनों कई चुनावों में आमने सामने रहे हैं। ये कैंडिडेट भी आज भारतीय जनता पार्टी में है और अगर Karan singh dalal आते हैं तो फिर इन पिता पुत्र सुभाष कत्याल और राजीव कत्याल का क्या होगा? अगला नाम पर चलें तो गौरव गौतम, भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय युवा कार्यकारिणी के हैं, सचिव हैं आजकल उसमें और प्रभारी थे पिछले दिनों महाराष्ट्र के, आजकल पता नहीं क्या प्रोफाइल है उनके पास। गौरव गौतम भी पूरी तैयारी करते हैं, पूरा एकदम ठोकते हैं। उनके शहर में आजकल बड़े बड़े खूब बोर्ड दिखाई दे पड़ सकते हैं। 2019 के चुनाव में पूरी उनकी भी जो चुनौती थी मजबूत, वो भी कहते थे कि टिकट मुझे मिल रहा है, टिकट दीपक जी को मिला, लेकिन अब क्या होगा? अगर Karan singh dalal आ जाते हैं तो फिर गौरव गौतम, आप सुभाष कत्याल और दीपक मंगला को एक कैटेगरी में रख लें कि ये चुनाव लड़ भी चुके, जीत भी चुके, हार भी चुके। लेकिन जो लोग चुनाव की तैयारी कर रहे हैं, जो पहला चुनाव लड़ने की तैयारी में है, उनके लिए तो एक प्रकार से ये भ्रूण हत्या बन जाती है। तो गौरव गौतम उस श्रेणी में है। अगला नाम मैं लूं तो फिर बीरपाल दीक्षित, पंडित किशन चंद, स्वर्गीय किशन चंद दीक्षित जी के बेटे हैं। किशन चंद दीक्षित जी दो बार भारतीय जनता पार्टी से चुनाव लड़ चुके। बीरपाल दीक्षित हर बार तैयारी करते हैं, हर बार तैयारी करते हैं, कई पार्टियों की तैयारी भी कर चुके, लेकिन कोई बात बनी नहीं। इस समय भी पूरी गंभीरता से जुटे हुए हैं। लेकिन अगर Karan singh dalal आ गए तो फिर बीरपाल जी का क्या होगा? उसके बाद अगर मैं नाम लूं तो फिर कंवर हरेंद्र पाल सिंह। कंवर हरेंद्र पाल सिंह राजनीति में लंबे समय से हैं। अगर मैं आपसे यह कह दूं कि अगर हरेंद्र पाल सिंह को राजनीति के अंदर अगर कभी ताकत मिली तो वह फिर भूपेंद्र सिंह हुड्डा की सरकार में मिली, हुड्डा पार्ट टू की सरकार में मिली, जिसके अंदर कि वो एचपीएससी के मेंबर बनाए गए। हालांकि उनका आ, कुछ मान सकते हैं कि उनके साथ में कुछ परिस्थिति जन जो भी हुआ कि वो सत्ता सुख भोग नहीं पाए, लेकिन एक बड़ा मुकाम जरूर मिला उनको। पिछले पांच साल से वो भारतीय जनता पार्टी में हैं। bjp की प्रदेश कार्यकारिणी के मेंबर तो बन गए, टिकट की मांग भी कर रहे हैं आजकल, लेकिन वो पावर कभी नहीं मिली। अब उनकी भी चिंता है। हरेंद्र पाल जी ने तो मैंने आपको बताया, खुल के कह चुके कि अगर Karan singh dalal आ गए तो क्या होगा। मगर अगला नाम मैं लूं तो फिर अगले नाम में संजय गुजर ले सकते हैं आप। किसान मोर्चा के नेता हैं, लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं। 2014 में भी टिकट मांगते थे, 2019 में भी तैयारी करते थे, 2024 में भी मांग रहे हैं।
जो मैंने कहा भ्रूण हत्या वाली बात, जो मैंने गौरव गौतम के साथ जोड़ी, वही वीरपाल दीक्षित के साथ आ सकती है, वही संजय गुजर के साथ आ सकती है, वही कंवर हरिंदरपाल के साथ आ सकती है। अगर Karan Singh Dalal आ गए तो फिर Karan Singh Dalal जैसी दिग्गज दिग्गज शख्सियत के सामने क्या bjp के अंदर ये लोग कंसीडर भी होंगे? और सबसे बड़ी बात दोस्तों एक और आ जाती है कि क्या वाकई ये हो सकता है कि Karan Singh Dalal भारतीय जनता पार्टी में आ रहे हैं? वैसे नाम तो bjp में और भी कई लोगों के हैं, राजेंद्र बैंसला हैं, इनके साथ साथ कृष्णपाल गुर्जर जी के भतीजे उत्कर्ष चौधरी के बोर्ड भी मैं आजकल बहुत जगह देखता हूं। लेकिन जो पुराने मैंने सारे नाम लिए आपसे सीरियल वाइज, इन सब लोगों का क्या होगा अगर Karan Singh Dalal आ गए? वैसे आपको क्या लगता है कि क्या Karan Singh Dalal की भारतीय जनता पार्टी में एंट्री हो सकती है? आपको क्या लगता है कि चुनाव के दौरान जिस प्रकार के नज़ारे होंगे, क्या उनमें एक नज़ारा ये भी होगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। और अगली मेरी वीडियो में आप ये प्रतीक्षा करें कि अगर Karan Singh Dalal कांग्रेस छोड़ते हैं तो फिर कांग्रेस से चेहरा कौन हो सकता है। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।